हेलो गाइज, वेलकम तो स्टड़ी विथी चैनल, आज मैं आपको इस वीडियो में सुप्रिम कॉर्ट आफ इंडिया से लेटेड इन्फोर्मेशन बताने वाला हूँ, जो आज इन्फोर्मेशन आया हुआ है, तो चलिए जानतिस इन्फोर्मेशन के बारे में, वीडियो जो हमारे परसिडेंट है, रामनाथ कोविन्ड, उन्होंने न्यूओ रामनाथ कोविन ने मंडे को ये साइन केया एपॉइंटमेंट लेटर जो जश्टिस आनफी रमाना जो है वो नेक्स्ट चीप जश्टिस ऑफ इंडिया रेने वाले हैं सात में जश्टिस रमाना जो है वो 48th CGI होंगे 48th CGI Chief Justice of India Justice Ramana होंगे जो काफी पहले Supreme Court में वो वर्क कर चुके है 17 फरवरी 2014 से important है Supreme Court में Chief Justice of India डेट मेंज ऐसे Bob Day जो है वो retirement लेंगे 23 अप्रेल 2028 को और उनके जगापर जो है Next Chief Justice of India वो 24 अप्रेल 2028 को appointment लेने वाले हैं जो Justice Ramana है उनका appointment 24 अप्रेल 2028 को होगा और यह चीज़ को लेकर रामनात कोविन प्रसिडेंट ने यह चीज़ को appointment के लिए कर चुका है और साथ में इनका appointment होगा और Justice Ramana जो है सबसे longest tenure के Chief Justice of India रहने वाले हैं जो 16 months के लिए appointment उन्हें किया गया है और इनका जो retirement फिर किया जाएगा वो 26 अगस्त 2022 में इनका retirement होगा और यह longest tenure Chief Justice of India रहने वाले हैं जो इनसे पहले अभी तक nearest में कोई भी justice को नहीं रखा गया है और साथ में जो इसके पहले सबसे longest tenure के लिए रखा गया था वो SH का पार्डिया था जिनको longest tenure के लिए रखा गया था जो मैं 2010 से लेके सब्तेंबर 2012 तक इन्हें appointment किया गया था तो यह second longest tenure Chief Justice of India होने वाले हैं जो Justice रमाना को appointment किया जा रहा है 16 months के लिए तो यह जो news निकल कर आई है आज ही news आया हुआ है कि इनका appointment और होने वाला है जो रामनात कोविन के तरफ से यह clear हो चुका है तो ऐसे ही interesting वीडियो देखने के लिए और new वीडियो जो है vacancy से related साथ में new amendment rules से related और भी देखने के लिए study with me को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो जितना हो सके शेर कीजिए and thank you so much for watching this वीडियो और वीडियो को लाइक चरूर करें